इस Paris Olympic 2024 की शुरुआत हो चुकी है। फ्रांस नेशन होस्ट कर रहा है, जो कि फ्रांस के लिए बहुत बड़ी बात है, पर फ्रांस इससे पहले भी बहुत सारे olympic होस्ट कर चुका है। और इस बार का जो ओपनिंग सेरेमनी था वो बहुत अच्छा था और इसके अंदर पानी की थीम रखी गई कि पानी के अंदर जो जहाज़ है उस पर बहुत सारे खिलाड़ी अपने अपने इस नेशन का, अपने अपने नेशन के बारे में बताएंगे। चलो अब आते हैं मुद्दे पे। पर कभी आपने ये सोचा है कि हमारा देश india कभी भी एक भी olympic को होस्ट नहीं कर पाया? 143 करोड़ की पॉपुलेशन होने के बावजूद हमारा देश एक olympic तक होस्ट नहीं कर पाता। हम जहाँ जी ट्वेंटी होस्ट करने पे इतने खुश हो जाते हैं, अभी क्रिकेट वर्ल्ड कप हमने जीता 16 साल बाद, वो भी 20 देश में खेल रहे थे, उसमें से ही 15 तो बेकार थे और 5 जिनसे हम जीते हैं, उनमें हम इतने खुश हो गए कि हम भूल गए कि हमने आज तक Paris olympic, Paris olympic छोड़ो, हमने आज तक olympic भी होस्ट नहीं किया है। ये बड़ी शर्म की बात है कि इतना बड़ा पॉपुलेटेड कंट्री होने के बावजूद एक olympic तक होस्ट नहीं कर पाते। फीफा वर्ल्ड कप तो बहुत दूर की बात है। अब भैया कुछ लोग बोलेंगे कि प्रूफ क्या है, तो देखो ये रही लिस्ट। इसके अंदर जितने जितने भी कंट्रीज़ ने olympic होस्ट किया है उन सबके नाम हैं। ये जापान, चाइना, इन तक ने होस्ट किया, किया है। लंदन, अमेरिका, फ्रांस, इन्होंने तो कई बार होस्ट किया है, आप खुद देख सकते हैं। पर हमारे india का तो नाम पहले भी नहीं थे और आगे भी 10 साल तक नहीं है कि हम olympic होस्ट करने की उसमें भी हैं। तो देख रहे हैं आप। चलो छोड़ो यार, नहीं, नहीं कर पाए होस्टिंग तो कोई बात नहीं, होस्टिंग से क्या होता है। पर फिर मैंने देखा यार मेडल टेली में हम कितने आगे हैं। भैया मेडल टेली में हम अपना इतना बड़ा हमारा देश है, 143 करोड़ लोग यहाँ पे रहते हैं, तो भाई मेडल के अंदर भी हम कुछ 10 नंबर पे होंगे, कुछ सौ सौ दो सौ तो मेडल हमारे पास होंगे। तो भाई मैंने इसको देखा ना तो मैं मेरे मेरा दिमाग ख़राब हो गया यार, बहुत ज़्यादा मुझे गुस्सा आया। एक बार तो अपने ऊपर आया, फिर हमारे यहाँ के लोगों पे आया और हमारी सरकार पे आया कि देखो यार हमारी हालत इतनी ख़राब है कि हमारे पास टोटल मिला के 50 मेडल तक नहीं है। देख रहे हैं आप इसके अंदर हमसे इतने छोटे-छोटे देश तक इस olympic के अंदर इतने आगे हैं कि हमको शर्म आनी चाहिए कि हमारे पास 50 मेडल तक टोटल नहीं है, 35 मेडल हैं टोटल। और यहाँ बड़े-बड़े देशों के पास हज़ार दो हज़ार तक मेडल हैं। समझ रहे हैं आप कि हमारे लिए मेडल लाना इतना मुश्किल है जैसे चींटी के लिए पहाड़ उठाना। इतनी ख़राब कंडीशन आखिरकार है कैसी। चलो ये सब भी छोड़ो यार कि मेडल नहीं है। फिर मैंने खिलाड़ी देखे, भाई खिलाड़ियों के अंदर भी हमारी हाल-, हालत ख़राब। इतने बड़े देश के अंदर 110 खिलाड़ी हैं हमारे पास, उसके अंदर भी सबसे ज़्यादा हरियाणा से खिलाड़ी आते हैं। आखिरकार ऐसा क्यों है कि यार कि हमारा देश इतना पीछे है olympic के अंदर। हम बस एक क्रिकेट को ही सब कुछ मान बैठे हैं कि क्रिकेट के अंदर ही सबसे आगे हैं। भाई क्रिकेट के अंदर भी हम आगे नहीं हैं, उसके अंदर भी ऑस्ट्रेलिया हमसे ज़्यादा कप ले चुका है और ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट के अलावा सा-, क्रिकेट के साथ साथ सारे खेलों में हमसे आगे है यार। कुछ शर्म तो कर लो। आप लोग सोचते हो ना क्रिकेट के अंदर हमसे बड़ा कुछ नहीं है। अबे हम क्रिकेट के अंदर भी नंबर 2 पे आते हैं ऑस्ट्रेलिया के बाद।
चलो चाइना ये तो खेलता ही नहीं है, पर ऑस्ट्रेलिया सब खेलों में आगे है, इंग्लैंड भी सब खेलों में आगे है और हम लोग कहीं भी नहीं है। आखिरकार ऐसा है क्यों? चलो बताते हैं इस वीडियो के अंदर। भैया मैं भी क्रिकेट का फ़ैन हूँ, पर जो लोग सिर्फ क्रिकेट को ही खेल मानते हैं ना, वो इस वीडियो को छोड़ के अभी के अभी निकल ले, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं कि किसी घर की अगर नींव भी ख़राब होगी ना, वो घर भी फिर टूटेगा, ठीक है। ये आपने कहावत ज़रूर सुनी होगी। और आपने एक और कहावत सुनी होगी कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे ख़राब। भाई जिस बंदे ने भी ये कहावत दी है ना, उसके तरफ से, उसको मेरी तरफ से सौ जूते मारो यार। एक नंबर का जाहिल आदमी है वो, जिसने भी ये कहावत दी होगी। उसी के चक्कर में आज हमारा देश इतना पीछे खेलों में। और अब की वाले जो पेरेंट्स हैं, जो आगे पेरेंट्स होंगे, मुझे पूरा यकीन है कि वो सपोर्ट करेंगे बच्चों को, और कर भी रहे हैं बहुत सारे। और बहुत अच्छा लग रहा है कि अब जब भी हमारे मेडल टैली बढ़ रही है और आगे और बढ़ेगी। और इस बार भी बहुत, पिछली बार जो हम सात मेडल लेके आए थे, इस बार सात से बढ़ के चौदह पंद्रह या उससे ज़्यादा हो जाएंगे, ये मुझे लगता है, ठीक है। तो ये यही बात है कि अगर हमारा समाज ही बच्चों को अगर शुरू से ही बढ़ाने देना चाहे, तो हमारे बच्चे जो अपना मेंटल प्रेशर फील करते हैं कि बताने में कि मुझे ये गेम खेलना है, वो ना हो।
अब्बा नहीं मानेंगे।
और हमारा देश पूरे स्टेट है, हर जगह से खिलाड़ी आएंगे और निकलेंगे और olympic तक जाएंगे। चलो ये बात हो गई कि समाज को साथ देना चाहिए। फिर दूसरी बात आती है इंफ्रास्ट्रक्चर की। जो हमारे स्कूल लेवल हैं, प्राइवेट स्कूल, सरकारी स्कूल, इन सब में खेल की व्यवस्था की जाए। ये जिम्मेदारी है सरकार की, जो कि ये सरकार, पहले की सरकार ने बिल्कुल कुछ नहीं किया, कुछ घंटा नहीं उखाड़ा खेल के अंदर। और अब की सरकार भी कुछ कर रही है वो, पर इस लेवल पे नहीं कर रही जो करना चाहिए। तो भैया मोदी जी से यही अनुरोध है, क्योंकि अभी के प्राइम मिनिस्टर वही हैं, कि आगे जाके कुछ कीजिए खेलों में और अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर दीजिए। हर स्कूलों में खेल को कंपलसरी किया जाए, जिनको खेल में हिस्सा लेना है कंपलसरी किया जाए, जिससे कि उनको पता लगे कि उनका इंटरेस्ट किस चीज़ में है। आगे जाके जब भी हमारा देश आगे बढ़ सकता है खेल में, हर फील्ड में। और खेल से बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है, खेल से बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी आती है और बहुत अच्छा भी रहता है और जीडीपी में भी बहुत सहयोग मिलता है। इसलिए अगर हम ये दो काम कर लेना तो हमारा देश भी बहुत ज़्यादा मेडल ला सकता है। और तीसरा काम ये है कि ये हिंदू मुस्लिम जो करते हो ना, दंगा फैलाते हो, ये सब बंद कर दो यार। अगर ये सब बंद नहीं होगा ना तो हमारा देश कभी आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि अगर देश के अंदर शांति नहीं रहेगी तो देश आगे बढ़ेगा कहाँ से। तो ये हिंदू मुस्लिम करना, ये दूसरे की टांग खींचना, बुराई करना, ये क्राइम इतना, ये सबको, ये सब कुछ बंद कर दो और सबको सपोर्ट करो और अच्छे तरीके से सपोर्ट करो, तभी देश आगे बढ़ेगा। मुझे लगता है कि ये सब करने पर ही हमारा देश आगे बढ़ सकता है।
इसलिए और और मैं बस अब बस इंतज़ार है कि इस olympic के अंदर हमारे खिलाड़ी कितने सारे मेडल लेके आते हैं। जो भी खिलाड़ी हमारे इसमें गए हैं, Neeraj Chopra sir, PV Sindhu ma'am और भी हैं, बस चाहते हैं कि ये आगे बढ़ें और मेडल लेके आएँ और इस बार भी गोल्ड मेडल लेके आएँ Neeraj Chopra sir, PV Sindhu ma'am और भी हैं, और तभी हमारा देश आगे बढ़ेगा और एक और बार हम Paris olympic के अंदर हमारी मेडल टैली आगे बढ़ेगी। तो कॉन्ग्रेचुलेट्स और कॉन्ग्रेचुलेशन कहें और तो तहे दिल से बधाई देते हैं हम जितने भी हमारे यहाँ पे खिलाड़ी गए हैं और उनका हौसला बढ़ाते हैं। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि ये मेरी वीडियो अच्छी है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए और ऐसी रियलिटी चेक मैं लाता रहूँगा और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए अवेलेबल रहेगी चैनल पे। तो फिर मिलता हूँ आपको नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा।